नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel gurugyanalerts में। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है, हम अपने चैनल पे CTET 2020 की तैयारी करा रहे हैं, जिसके अंदर हम आपको सीडीपी की वीडियोस प्रोवाइड कर रहे हैं। सो फ्रेंड, अभी तक आपने देखा सीडीपी की वीडियोस के अंदर हमने आपको चार लर्निंग थ्योरी अभी तक प्रोवाइड कर दी है, जो कि अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो उसका लिंक मैं आपको राइट कॉर्नर में आई बटन के रूप में दे दूंगा, वहां से जाके आप उन चार थ्योरीज को देख सकते हो। इसके बाद हम फ्रेंड्स आज कवर करने वाले हैं जो कि हमारी पांचवी थ्योरी होगी, जो कि Social Learning Theory होगी, जिसे हम हिंदी में सामाजिक अधिगम सिद्धांत बोलते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और ये किसने दी थी? ये दी थी Albert Bandura ने। बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरी है friends exam point of view से। हर बार इस थ्योरी से आपको एक या दो क्वेश्चन जरूर देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, और फ्रेंड्स इस थ्योरी को और किस किस नाम से जाना जाता है? इसको ऑब्जर्वेशनल लर्निंग के नाम से भी जाना जाता है। ये हम जानेंगे इसको ऑब्जर्वेशनल लर्निंग के नाम से क्यों जाना जाता है, और दूसरा इसको मॉडलिंग लर्निंग के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो इन दो नामों से भी आपसे पूछ लिया जा सकता है एग्जाम के अंदर कि Social Learning Theory को किन दो और नामों से जाना जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, और इसके बाद हमने लास्ट में क्विज ले रखा है फ्रेंड्स, उस क्विज को भी अटेम्प्ट करेंगे और देखेंगे कि बहुत ही आसानी से अगर एग्जाम में कोई क्वेश्चन आता है तो आप उसे बहुत ही आसानी से पाँच सेकंड के अंदर सोल्व कर देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की Social Learning Theory, जो कि दी थी Albert Bandura ने। हाँ जी फ्रेंड्स, तो Social Learning Theory को हिंदी में क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं सामाजिक अधिगम सिद्धांत। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ से ही आप देख रहे हो जो अधिगम हो रहा है वो किससे हो रहा है? समाज से अधिगम हो रहा है। मतलब कि Albert Bandura ने इस बात पे ज़्यादा फोकस किया है कि जो अधिगम होगा बच्चे का, जो जो सीखेगा बच्चा जो भी कुछ, वो समाज से सीखेगा, समाज से सीखता है बच्चा। बच्चा क्या करता है, लर्निंग जो होती है वो दूसरों को ऑब्जर्व करने से लर्निंग होती है, इसलिए इसको ऑब्जर्वेशनल लर्निंग भी बोलते हैं। मतलब कि जैसे कोई बच्चा अगर टीवी पे कुछ देख रहा है, कोई डांस प्रोग्राम देख रहा है, तो वो उसको देख के क्या करता है, डांस करने की कोशिश करता है। ठीक है, ये कुछ भी अगर कोई दूसरा कोई सीन देख रहा है तो उसको इमिटेट करने की कोशिश करता है। बच्चे क्या करते हैं, सीन को इमिटेट करने की कोशिश करते हैं। और वो जैसे कि आज के टाइम में आप मान लो अब लैपटॉप पे या यूट्यूब पे कुछ चीज़ देख रहे हो तो आप क्या करते हो, उसको इमिटेट करते हो और फिर उस चीज़ को सीख भी जाते हो। ठीक है, तो आप लर्निंग भी हो जाती है आपकी। तो इस बात पे ज़्यादा Albert Bandura ने जोर दिया है कि जो हमारी लर्निंग होती है वो दूसरों को ऑब्जर्व करने पर भी हो जाती है। ठीक है, ऑब्जर्व करने से भी हम लर्निंग कर सकते हैं, इसलिए इसको क्या नाम दिया गया है, Social Learning Theory. ठीक है फ्रेंड्स, और फिर बाद में क्या कहा कि भाई later on Bandura focus on cognitive factor. अब Albert Bandura ने सोचा कि भाई कि बच्चे कोरी स्लेट तो है नहीं, बच्चे के दिमाग में कुछ ना कुछ तो होगा, इसलिए उसने कॉग्निटिव फैक्टर को भी यहाँ पे ऐड किया कि बच्चे का कुछ ना कुछ बिलीफ होगा, ठीक है, उसका कुछ ना कुछ परसेप्शन होगा किसी चीज़ को लेकर, और उसकी कुछ एक्सपेक्टेशन भी होगी। ठीक है, इसलिए अब इस थ्योरी को क्या कहा जाने लगा, सोशल कॉग्निटिव थ्योरी कहने लगे अभी इसको, ठीक है। ये सोशल लर्निंग थ्योरी से बदल के अभी किस में आ गई है, सोशल कॉग्निटिव थ्योरी बन गई, ठीक है। अगर आपसे पूछ लिया जाए एग्जाम में कि सोशल कॉग्निटिव थ्योरी किसने दी थी, तो उसका भी जो राइट आंसर होगा वो Albert Bandura ही होगा। सोशल कॉग्निटिव थ्योरी को हम बोल सकते हैं कि एक एक्सपेंड वर्जन है, सोशल लर्निंग थ्योरी का एक एक्सपेंड वर्जन है सोशल कॉग्निटिव थ्योरी, जिसमें कि उसने कॉग्निटिव फैक्टर्स को भी ऐड किया है, ठीक है फ्रेंड्स। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। हाँ जी फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट चीज़ है जो इसमें देखने की वो है रेसिप्रोकल डिटर्मिनिज्म, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है ये और इस पर आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर, ठीक है। तो रेसिप्रोकल डिटर्मिनिज्म होता क्या है, देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे तीन फैक्टर होते हैं, एक तो पर्सनल फैक्टर, ठीक है, दूसरा बिहेवियर, तीसरा एनवायरनमेंट। ये जो तीनों फैक्टर होते हैं ये एक दूसरे के क्या होते हैं, एक दूसरे पर डिपेंडेंट होते हैं, ठीक है, इसलिए इसको रेसिप्रोकल डिटर्मिनिज्म कहा जाता है, एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, ठीक है। इनमें क्या होता है कि भाई पर्सनल फैक्टर तो हो गई, किसी व्यक्ति के, किसी पर्सन का सेल्फ बिलीव हो गया, ठीक है, उसका एटीट्यूड हो गया, क्योंकि इसमें क्या माना गया है कि जो व्यक्ति है वो कोरिसलेट नहीं होता, उसके कुछ व्यू होते हैं, ठीक है, उसका कुछ सेल्फ बिलीव होता है, उसके कुछ ओपिनियन होते हैं, ठीक है। अब उसके बाद उसको अप्लाई करने के लिए उसको क्या चाहिए, एक प्रॉपर एनवायरनमेंट चाहिए, ठीक है। आपको पता है कि अगर आपको लर्निंग करानी है बच्चे की अच्छी, तो उसके लिए एक प्रॉपर एनवायरनमेंट होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एनवायरनमेंट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल निभाता है किसी भी व्यक्ति की लर्निंग के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे नर्चर के ऊपर ज़्यादा जोर दिया गया है। तीसरा फिर उसका बिहेवियर, अगर उसको ठीक से एनवायरनमेंट मिलता है, ठीक है, तो उसका बिहेवियर भी उस अकॉर्डिंग ही होगा, जैसा एनवायरनमेंट मिलेगा उसके अकॉर्डिंग वह बिहेव करेगा। अगर अच्छा एनवायरनमेंट मिलेगा तो अच्छा बिहेवियर होगा उसका, अगर ख़राब एनवायरनमेंट मिलता है तो ख़राब बिहेवियर होगा। तो इस तरीके से ये क्या है, ये तीनों चीज़ें ना क्या इंटरडिपेंडेंट है एक दूसरे के ऊपर, ठीक है फ्रेंड्स। इसलिए इसको क्या कहा जाता है, रेसिप्रोकल डिटर्मिनिज्म मॉडल कहा जाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अभी बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड के ऊपर। हाँ जी फ्रेंड्स, तो अभी बात कर लेते हैं एक बोबोडोल एक्सपेरिमेंट की, जो कि बहुत ही फेमस एक्सपेरिमेंट था Albert Bandura का, जिसके अंदर की क्या बताया गया कि एक डोल होती है, ये बोबो डोल है, ठीक है फ्रेंड्स। ये एक ऐसी डोल है, अगर इसको पंच मारोगे तो वापस से खड़ी हो जाती है, ठीक है। तो इसमें क्या गया, क्या किया गया कि एक लड़के को क्या दिखाया गया, कुछ फिल्म के सीन दिखाए गए, ठीक है, जिसमें वो बोबो डोल के साथ फाइट कर रहा है। यहाँ पे चार सीन है। अब जैसे जैसे ये यहाँ पे ये एक्टर इस बोबो डोल के साथ बिहेव कर रहा है, जैसे जैसे इसको पंच मार रहा है, लात मार रहा है, सेम वैसे ही बच्चे ने भी उसको आके क्या किया, इमिटेट किया, ठीक है। जैसा उसने देखा था उसने वैसा इमिटेट किया, और सेम ही एक्सपेरिमेंट लड़की के साथ किया गया। तो जैसा लड़की ने देखा मूवी के अंदर, जैसे जैसे ये व्यक्ति कर रहा है, सेम लड़की ने भी वैसा ही यहाँ पे इमिटेट किया, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ से उसने कंक्लूजन निकाला कि बच्चे जो है ऑब्जर्व करते हैं, फिर इमिटेट करते हैं उन चीज़ों को, तब उनकी लर्निंग होती है, ठीक है फ्रेंड्स। ये बहुत ही फेमस एक्सपेरिमेंट था जिसे बोबोडोल एक्सपेरिमेंट कहते हैं, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा।
हाँ जी फ्रेंड, अभी कुछ मोर इंपॉर्टेंट टर्म को जान लेते हैं जो कि सोशल लर्निंग थ्योरी के अंदर पूछी जाती है और इनसे CTET के अंदर एक क्वेश्चन आपसे जरूर पूछ लिया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो पहली क्या है, वाइकेरियस लर्निंग। वाइकेरियस लर्निंग क्या होती है? वाइकेरियस का मतलब क्या होता है, अप्रत्यक्ष, मतलब कि ऐसी लर्निंग, अप्रत्यक्ष लर्निंग जो कि आपके सामने तो नहीं होती, मतलब कि आप अपने सामने से तो सीखते नहीं लेकिन इनडायरेक्ट रूप से आप उसे सीख लेते हो। जैसे कि किसी चीज़ को ऑब्जर्व करके, मान लो कि भाई आप टीवी पे एक मैच देख रहे हो जिसमें आप विराट कोहली को देख रहे हो, ठीक है। अब विराट कोहली को देख के क्या होता है, आप मोटिवेटेड हो जाते हो और आप सोचते हो कि मेरे को भी इतना अच्छा ही क्रिकेट खेलना है एक दिन, मेरे को भी नाम कमाना है, ठीक है। तो आप क्या कर रहे हो कि दूसरे को, दूसरे व्यक्ति को देख के आप क्या हो रहे हो, मोटिवेटेड हो रहे हो बिना कुछ किए, ठीक है। तो ये क्या होती है, वाइकेरियस लर्निंग होती है, ठीक है। और दूसरा क्या है इसमें, सेल्फ रीइंफोर्सर। अब सेल्फ रीइंफोर्सर क्या होता है कि भाई आपके अंदर देखो, सेल्फ मीन्स खुद की, खुद के अंदर एक डिजायर पैदा होती है कि हाँ भाई नहीं मुझे कुछ ना कुछ खुद के लिए करना है, ठीक है। इसमें क्या करते हैं आप, खुद को ही मोटिवेट करते हो, खुद को ही शाबाशी देते हो, ठीक है। ये होता है सेल्फ रीइंफोर्सर, खुद को मोटिवेट करना। अगला क्या होता है, सेल्फ एफिकेसी। सेल्फ एफिकेसी भी बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है, ठीक है। सेल्फ एफिकेसी में क्या होता है, व्यक्ति का खुद का बिलीफ होता है कि हाँ मैं इस चीज़ को कर सकता हूँ, ठीक है। कोई भी अगर काम उसको करना होगा तो पहले उसके लिए खुद का सेल्फ बिलीव होना बहुत ज़रूरी है। सेल्फ एफिकेसी हमें यही बताता है कि अगर आपका सेल्फ बिलीव होगा तो आप उस बिहेवियर को करने में सक्सेसफुल हो जाओगे, उस काम को कर लोगे, ठीक है। आप अगर ये सोचोगे कि हाँ मैं इस काम को कर सकता हूँ, आपका सेल्फ बिलीव है, तभी आप क्या कर पाओगे, मोटिवेट हो पाओगे और उस काम को कर पाओगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो आई होप ये तीनों टर्म अभी आपको समझ में आ गई होगी। बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। अगली टर्म है फ्रेंड्स मॉडलिंग। अब मॉडलिंग में क्या है, मॉडलिंग एक लर्निंग प्रोसेस है पूरा, ठीक है, जिसमें हम ऑब्जर्व करके लर्निंग करते हैं, ठीक है। ऑब्जर्वेशन के थ्रू लर्निंग होती है इस पूरे प्रोसेस के अंदर। अब इसको मैं आपको समझाता हूँ। इसके अंदर चार पार्ट है, अटेंशन, ठीक है, रिटेंशन, तीसरा है प्रोडक्शन और चौथा है मोटिवेशनल बोल दो या फिर इसको बोल दो आप रीइंफोर्समेंट भी बोल सकते हो, रीइंफोर्समेंट, ठीक है। तो इसमें क्या होता है इन चारों पार्ट के अंदर, चलिए जान लेते हैं। देखो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ। मीन्स ड्राइविंग ए कार, मान लो आप एक कार चलाना ही सीख रहे हो तो उस एग्जांपल के थ्रू मैं आपको समझाता हूँ। पहले तो देखो, पहला है अटेंशनल प्रोसेस, मीन्स आपको अटेंशन देनी होगी। अगर आप कार सीखना चाहते हो तो आपको अटेंटिव होना होगा, ध्यान देख देना पड़ेगा कि कैसे कार को चलाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको उसके हर एक पार्ट्स के बारे में अटेंशन पे करनी होगी, तभी आप कार को सीख सकते हो, ठीक है। अगर आप अटेंटिव नहीं होगे, कोई आपको कार चलाना सिखा रहा है लेकिन आपका ध्यान कहीं और है तो आप कभी कार चलाना नहीं सीख पाओगे, इसलिए आपका अटेंटिव होना बहुत जरूरी है। दूसरा है रिटेंशन। रिटेंशन होता है मीन्स उसको याद करना, मेमोरी में डालना। अब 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 आपको जो चीज़ें उसने सिखाई उसको दिमाग में डालना है कि भाई कि कब ब्रेक लगाने हैं, कब आपको गियर लगाने, कब आपको क्लिच लगानी है, ठीक है। उन चीज़ों को अभी आपको दिमाग के अंदर डालना है, ठीक है। अब आपने दिमाग में डाल लिया। और तीसरा है प्रोडक्शन। प्रोडक्शन मीन्स अब आपको उन चीज़ों की प्रैक्टिस करनी है।
ड्राइविंग की आप प्रैक्टिस करोगे कि भाई आप चला के देखोगे, ये सारी चीज़ें दिमाग में डालने के बाद आप चला के देखोगे और फिर लास्ट है कि आप क्या हो जाओगे, फिर आप उन चीज़ों को चलाओगे। जैसे आप मान लो अभी आपने सीख ली, लर्निंग हो गई और आप चला के क्या ले गए उसको स्कूल में ले गए, तो आप क्या हो जाओगे, मोटिवेट हो जाओगे। मोटिवेशन भी बोल सकते हैं इसको, या फिर आपको एक रीइंफोर्समेंट मिल जाएगा कि सब लोग कहेंगे अरे वाह तुम तो कार चला के आ गए, तुम्हें तो कार चलानी आती है, तो तुम्हें एक रीइंफोर्समेंट भी मिलेगा उसके साथ साथ, ठीक है, एक पॉजिटिव अप्रिसिएशन भी मिलेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये चार चीज़ें इसमें क्या होगा कि फिर आपकी लर्निंग क्या हो जाएगी, एकदम कंप्लीट हो जाएगी। इन चार प्रोसेस के अंदर आप अपनी लर्निंग को कंप्लीट कर सकते हो। ठीक है, और इसको शॉर्ट फॉर्म में अगर हम देखें तो ए आर पी आर के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, अगर मैं यहाँ पर रीइंफोर्समेंट ले लेता हूँ तो ये ए आर पी आर से भी इसको आप याद रख सकते हो, जो कि मॉडलिंग के प्रोसेस है ये चारों। ठीक है, जिसमें आपकी लर्निंग होती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा। इसमें जो लर्निंग होती है ऑब्जर्वेशन के थ्रू होती है। ठीक है, आप ऑब्जर्व करते हो और इन चार प्रोसेस के थ्रू होते हुए आप किसी भी काम को करना सीख जाते हो। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद फ्रेंड्स हमने ले रखे हैं कुछ क्विज के क्वेश्चंस। अभी आई होप उन सभी क्वेश्चनों को भी आप बहुत ही आसानी से जवाब दे दोगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी बढ़ते हैं अपने क्विज के क्वेश्चनों की तरफ। हाँ जी फ्रेंड्स, तो चलिए क्विज स्टार्ट करते हैं। ठीक है, क्विज स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हर क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए आपको पाँच सेकंड मिलेंगे। पाँच सेकंड के अंदर आपको हर क्वेश्चन का जवाब देना होगा और वीडियो के लास्ट में आपको ये बताना होगा कि कितने क्वेश्चन आपके सही रहे। आपको कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करना होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्विज, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन है the conclusion children can learn violent behaviour depicted in movies may be derived on the basis of the work done by which of the following psychologist. मतलब कि ये बात किसने कही है कि जो बच्चे हैं, जो सीन मूवी के अंदर दिखाए जाते हैं वॉयलेंट बिहेवियर के, वैसे ही बच्चे क्या हो जाते हैं, वॉयलेंट हो जाते हैं, वही उनकी लर्निंग हो जाती है। मतलब कहने का ये मतलब है कि जो फिल्मों में दिखाया जाता है, जैसे सीन दिखाया जाता है, बच्चे उनको ही ऑब्जर्व करके इमिटेट करके वही चीज़ें सीखते हैं। तो ये बात किस साइकोलॉजिस्ट ने कही थी? ठीक है फ्रेंड्स, तो पाँच सेकंड मिलते हैं आपको। हाँ जी फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर है Albert Bandura, जो कि हम अभी पढ़ ही रहे हैं इस वीडियो के अंदर। ठीक है, अभी बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, student observe fashion shows and try to imitate model, this kind of imitation may be called. भाई स्टूडेंट क्या देखते हैं, फैशन शो देखते हैं, ठीक है, और फिर जैसे जैसे मॉडल जो करते हैं उनको इमिटेट करते हैं, उनकी तरह ही करते हैं। ठीक है, तो ये इमिटेशन क्या कहलाता है फ्रेंड्स? पाँच सेकंड मिलते हैं आपको।
इसका राइट आंसर हो जाएगा सोशल लर्निंग। ठीक है फ्रेंड्स, ये सोशल लर्निंग होती है कि ऑब्जर्व करना लोगों को और फिर उनकी तरह इमिटेट करना। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ जी फ्रेंड, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है according to the theory of social learning Albert Bandura which one of the following is true. Albert Bandura की सोशल लर्निंग के अकॉर्डिंग कौन सी बात इनमें से सही है? ठीक है फ्रेंड्स, ये हमें बताना है। पाँच सेकंड मिलते हैं आपको। हाँ जी फ्रेंड, इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी। ठीक है, क्योंकि एल्बर्ट बंड्यूरा ने किसकी बात की है? मॉडलिंग की बात की है ना, कि मॉडलिंग से ही बच्चे क्या करते हैं, सीखते हैं। ठीक है, ये मैंने आपको बताया चार प्रोसेस के अंदर होता है पूरा ये मॉडलिंग प्रोसेस, जिसके अंदर बच्चे ऑब्जर्व करके सीखते हैं। अभी बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ जी फ्रेंड, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है theory of social learning emphasises on which of the following factor. Social learning theory किन फैक्टर्स के ऊपर ज़्यादा जोर देती है? पाँच सेकंड मिलते हैं फ्रेंड्स आपको। इसका राइट आंसर हो जाएगा option B, nurture means environment. ठीक है, मैंने आपको बताया था तीन फैक्टर, पर्सनल फैक्टर थे, एनवायरनमेंट थे, बिहेवियर थे। ठीक है, तो इन तीनों में से क्या दे रखा है? नर्चर दे रखा है, जो कि होगा एनवायरनमेंट। अभी बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ जी फ्रेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is a process in the social observational learning theory of Bandura. Social observational learning जो होती है बच्चे की बंड्यूरा के अकॉर्डिंग, उनकी में से कौन सा एक प्रोसेस यहाँ पे फॉलो किया जाता है? ठीक है फ्रेंड्स, पाँच सेकंड मिलते हैं आपको। इसमें क्या आ जाएगा right answer? Option B, retention. Retention का क्या मतलब है? मेमोराइज किया जाता है चीज़ों को। ठीक है, ऑब्जर्व करने के बाद, अटेंशन पे करने के बाद दूसरा स्टेप था जिसमें कि मेमोराइज किया जाता था, रिटेंशन किया जाता था। ठीक है फ्रेंड्स, सो फ्रेंड ये थी हमारी सोशल लर्निंग थ्योरी जो कि एल्बर्ट बंड्यूरा ने दी थी। आई होप ये अभी आपको पूरी समझ में भी आ गई होगी। इसके साथ हमने देखा कि एक क्विज भी किया जिसके आंसर भी आपने बहुत ही आसानी से दे दिए होंगे। सो फ्रेंड जितने भी आपके आंसर सही है आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना है। और फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो आपको करना है क्या, इस वीडियो को लाइक करना है, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच शेयर करना है, फेसबुक पे शेयर करना है, व्हाट्सएप पे शेयर करना है। और फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना है। और आज ही फ्रेंड्स बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि जब भी हमारी कोई नई वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन हो सबसे पहले आपके पास और आप हो जाए एकदम अलर्ट। सो फ्रेंड मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।